व्हाट्सअप गाइज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को कुछ इसी टाइप की कमाल की फोटो को एडिट करना सिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं केवल Lightroom ऐप की मदद से, तो जो भी भाई इस वाले वीडियो को ना शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेगा वो भी Lightroom ऐप का यूज करके कुछ इसी टाइप की कमाल की फोटो को एडिट कर लेगा। और 110% मैं लिख के देता हूँ ना कि वीडियो के एंड में आप भी सेम टू सेम कुछ इसी टाइप की फोटो को वन क्लिक में भी एडिट कर लेंगे। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा, लेकिन उससे पहले अपनी गैलरी से ओरिजिनल फोटो को लेके और इसकी शेयर के आइकन पे टैप करके इस वाली फोटो को सिंपल से आप लोग क्या कीजिएगा, Lightroom में शेयर कर लीजिएगा। और मैं सीधे Lightroom ऐप को ओपन करता हूँ, वहाँ पे आपको सारी प्रोसेस बताता हूँ। गाइस जैसे ही आप लोग Lightroom ऐप को ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो ऑल फोटोज के आइकन पे टैप करके अपनी फोटो पे एक बारी ऐसे टैप करके फोटो को ओपन कर लीजिएगा और इसी फोटो को हम लोग एडिट करेंगे और एक एक स्टेप बहुत ही सिंपल तरीके से इस वीडियो के अंदर आपको भाई बताएगा। तो बस आप लोग वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, 110% मैं आप लोग को एडिटिंग सिखा दूंगा। तो सबसे पहले स्टेप में साइड में हम लोग एडिट वाले ऑप्शंस पे एक बारी ऐसे टैप करेंगे और टैप कर लेने के बाद सबसे पहले इसकी लाइट वाले आइकन पे टैप करके इसकी कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू प्लस साइड में 10% कर दीजिएगा, हाईलाइट की वैल्यू प्लस साइड में 8%, शैडो की वैल्यू प्लस साइड में 8% या 10% कर लीजिएगा, व्हाइट्स की वैल्यू माइनस साइड में 17% और इसकी ब्लैक्स वाली वैल्यू माइनस साइड में 21% कर लीजिएगा। और ये सारी सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आप लोग का पहला स्टेप यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप दूसरे स्टेप को अच्छे तरीके से नहीं देखते हैं तो कभी आप लोग फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे। तो सिंपल से दूसरे वाले स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कलर्स वाले आइकन पे टैप करेंगे और सबसे पहला काम हम लोग का ये होगा कि इसकी टेम्प की वैल्यू को इंक्रीज करके प्लस साइड में 14% कीजिएगा, टिंट की वैल्यू माइनस साइड में 4% कर दीजिएगा, वाइब्रेंस की वैल्यू प्लस साइड में 23% और इसकी सिचुएशन की वैल्यू प्लस साइड में यहाँ पे 25% कर लीजिएगा। और ऊपर साइड में कोने में ना मिक्स टूल के आइकन पे आप लोग को एक बारी ऐसे टैप करना होगा और आप लोग के सामने ढेरों सारे कलर्स नजर आएंगे और इन्हीं कलर का यूज करके आपको भाई टोन को क्रिएट करना बताने वाला है। तो यहाँ पे वीडियो को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, तभी आप लोग उस टाइप की फोटो को एडिट कर पाएंगे। तो सिंपली आप लोग को क्या करना होगा, यहाँ से ग्रीन कलर को लेके इसकी यू की वैल्यू जो होता है ना इसे माइनस साइड में 100% कर दीजिएगा, सिचुएशन को प्लस साइड में, और यहाँ से आप लोग इसकी लुमिनेंस की वैल्यू भी प्लस साइड में 28% करके और सिंपल से ना येलो कलर को लेके इसकी सिचुएशन की वैल्यू माइनस साइड में 100% कर दीजिएगा, इसकी लुमिनेंस की वैल्यू प्लस साइड में 20% कर लीजिएगा, एक्वा यहाँ से एक्वा blue colour को लेके इसकी सिचुएशन की वैल्यू माइनस साइड में 100%, blue colour को लेके इसकी भी सिचुएशन को माइनस हंड्रेड और यहाँ से ऑरेंज कलर को लेके इसकी सिचुएशन की वैल्यू माइनस साइड में 24% करके लुमिनेंस की वैल्यू प्लस साइड में 22% कर लीजिएगा। सिंपल से ये सेटिंग कर लेने के बाद डन वाले आइकन पे आप लोग को टैप करना होगा अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख लिए तो एक स्टेप और आप लोग वीडियो को देख लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आप लोग उस टाइप की कमाल की फोटो को एडिट कर लेंगे। तो सिंपल से आप लोग को मिक्स टूल के बगल में ग्रेडिंग के आइकन पे जाना होगा, ऐसे स्क्रॉल करके नीचे आके इसकी ब्लेंडिंग की वैल्यू प्लस साइड में चौहत्तर परसेंट कर लीजिएगा, बैलेंस की वैल्यू सत्ताईस परसेंट कर लेने के बाद हाईलाइट वाली सेक्शन में आप लोग यहाँ से आइएगा, अपने फिंगर से पकड़ के ऐसे घसीट के ना थोड़ा सा ब्लू साइड में कर दीजिएगा, जिसकी ह्यू की वैल्यू 231 रखिएगा, सिचुएशन को 32 और यहाँ से आप लोग डन क्लिक कर दीजिएगा। डन क्लिक कर लेने के बाद सिंपल से दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप अपने फेस को स्मूथ करना चाहते, एचडी फोटो को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग को नीचे आके यहाँ पे डिटेल्स के आइकन पे टैप करके इसकी शार्पनिंग वाले में आके इसकी अमाउंट की वैल्यू प्लस साइड में इकतीस परसेंट कर दीजिएगा, मास्किंग की वैल्यू अट्ठाईस परसेंट कर दीजिएगा, नॉइज वाले में आके इसकी नॉइज रिडक्शन की वैल्यू प्लस साइड में बाईस परसेंट और कलर नॉइज में आके इसकी कलर नॉइज रिडक्शन की वैल्यू उन्नीस परसेंट कर दीजिएगा, स्मूथनेस को हंड्रेड परसेंट कर दीजिएगा और सिंपली आप लोग को फोर्थ वाले स्टेप के अंदर क्या करना होगा, इफेक्ट वाले आइकन पे जाके इसकी टेक्सचर की वैल्यू प्लस साइड में दस परसेंट, क्लियरिटी की वैल्यू माइनस साइड में छह परसेंट और डीआइस की वैल्यू प्लस साइड में दस परसेंट करके विग्नेट वाले में आके इसकी अमाउंट को यहाँ से कम करके थोड़ा सा इक्कीस परसेंट माइनस साइड में कर लीजिएगा। और ये सारी सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आल्ट वाला आपकी पूरी फोटो एडिट होके आ जाएगी, जो देखने में काफी औसम एंड फारसी दिख रही है। तो इस फोटो को फुल एचडी में सेव करने के लिए शेयर के आइकन पे टैप करके सेव टू डिवाइस कर दीजिएगा, आपका फोटो गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching guys.